Hey guys welcome back to my channel. आज के वीडियो में मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ एक वी नेक क्रॉप टॉप का ट्यूटोरियल। ये जो है पूरी एक लहंगा की सीरीज़ होने वाली है। इसमें यहाँ पर मैंने यूज़ किया हुआ है ये फ्लोरल organza fabric, बहुत ही सुंदर ये पर्पल कलर का फैब्रिक था। यहाँ पर इस वाले वीडियो में मैं शेयर कर रही हूँ सिर्फ जो ब्लाउज़ के मेजरमेंट और कटिंग मैंने की है उसको। साथ ही नेक्स्ट वीडियो में मैं शेयर करूँगी इसकी स्लीव का ट्यूटोरियल। जो लाइनिंग फैब्रिक है उसके लिए मैंने ये पर्पल कलर का फैब्रिक ले रखा है। मार्किंग हम लाइनिंग फैब्रिक पे ही स्टार्ट करेंगे। यहाँ देखिए मैंने चार लेयर में इस कपड़े को फोल्ड करके रखा हुआ है, तो फ्रंट और बैक पार्ट हम साथ में ही इसमें कट कर लेंगे। यहाँ देखिए चारों लेयर को ठीक से रखने के बाद और सारे सल हटाने के बाद मैं एक मार्जिन लाइन सबसे पहले मार्क कर लूँगी। मार्जिन लाइन मैं इसलिए प्रेफर करती हूँ क्योंकि इससे जितनी भी अनइवन एज होती है कपड़े की वो हट जाती है और हमें एक प्लेन लाइन मिल जाती है, प्लेन बेस मिल जाता है हमारी मार्किंग्स करने के लिए। देखिए इसी मार्जिन लाइन से मैं 15 इंच की लेंथ यहाँ पे मार्क कर रही हूँ। 15 इंच जो टोटल लेंथ होगी हमारे ब्लाउज़ की वो रहेगी। तो 15 इंच यहाँ मार्क कर लेने के बाद इस लाइन जो है इस मार्क को मैं लाइन में एक्सटेंड कर लूँगी। यहाँ पे देखिए शोल्डर की मार्किंग हम कर लेते हैं। शोल्डर मार्क कर रही हूँ मैं सात इंच पे और जो नेक है वो मार्क कर रही हूँ मैं तीन इंच पर। तीन इंच मार्क कर लेने के बाद यहाँ पर हम मार्क करेंगे अब जो नेक है उसको। फ्रंट नेक जो होगी वी नेक होगी, तो यहाँ पर आप जितना कंफर्टेबल एंड डीप पहनने के लिए आप मार्क कर सकते हैं। यहाँ पे फ्रंट नेक मैं ले रही हूँ लगभग नौ इंच का और बैक नेक जो है वो एक इंच का है। देखिए यहाँ पे इस तरह से मैं एक बॉक्स बना लेती हूँ दो फ्रंट और बैक नेक के लिए, क्योंकि यहाँ पे दोनों चार लेयर्स हैं कपड़े की यहाँ पर अभी, तो फ्रंट और बैक दोनों पार्ट्स यहाँ पर हैं, हम कटिंग कर रहे हैं साथ में। इसके बाद देखिए यहाँ आर्म होल के लिए मैं मार्क कर लेती हूँ। यहाँ पर मैं एक लाइन मार्क कर रही हूँ सेवन इंच पर और इस लाइन को हम थोड़ा एक्सटेंड कर लेंगे। एक्सटेंड करने के बाद यहाँ पर देखिए मैं मार्क करूँगी सात इंच पर और जो शोल्डर वाली लाइन है उसको आर्म होल वाले इस पॉइंट से मैं इस तरह से मिला लूँगी। इस तरह मिलाने के बाद यहाँ पर मैं सबसे पहले जो चेस्ट का मेजरमेंट है उसका फोर्थ पार्ट यहाँ मार्क कर रही हूँ और डेढ़ इंच जो है मैं एक्स्ट्रा मार्क कर रही हूँ सिलाई के मार्जिन के लिए। अब यहाँ पर देखिए हम सबसे पहले फ्रंट के डार्ट मार्क करना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ बेस लाइन जो है हमारी मार्जिन लाइन से साढ़े दस इंच नीचे मैं यहाँ पे एक लाइन मार्क कर लूँगी और जो फ्रंट फोल्ड है, फ्रंट साइड है, वहाँ से देखिए चार इंच पर मैं ये मार्क कर रही हूँ। इस तरह से लाइन के ऊपर मैंने मार्क कर लिया चार इंच पे और ये बेस लाइन है उस पर भी चार इंच पे मैं मार्क कर रही हूँ। इन दोनों लाइंस को इस तरह से मैं मिला दूँगी। अब देखिए जो बेस लाइन है हमारी फिफ्टीन इंच वाली, उसके डेढ़ इंच ऊपर साइड पे मैं एक लाइन मार्क करूँगी। इस तरह से एक पॉइंट मार्क करके इसको लाइन में एक्सटेंड कर लूँगी। अब देखिए ये दोनों नीचे वाली जो लाइंस हैं वहाँ पे मैं मार्क करूँगी। इस लाइन के जो मिडिल लाइन है हमने चार इंच पे खींची उसके दोनों साइड पे एक एक इंच पे मैं मार्क करूँगी।
डार्ट, फ्रंट डार्ट के लिए। ये देखिए फर्स्ट लाइन और जो सेकंड लाइन फिफ्टीन इंच वाली लाइन उन दोनों पे मार्क कर लिया और इस तरह सीधे इन दोनों को मिला दिया है। इसके बाद इस लाइन को हम ये जो मिडल लाइन साढ़े दस इंच पे हमने मार्क की थी उसके पॉइंट पे हमें इस तरह से मिलाना है। मिला देने के बाद यहाँ पर हम मार्क करेंगे हमारा जो वेस्ट मेजरमेंट है उसको। इसके बाद हम वेस्ट के मेजरमेंट मार्क कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए हमें डार्ट को एलिमिनेट करना है तो यहाँ पर लाइन पे जो डार्ट की लाइन है वहाँ पर रख के मैंने यहाँ मार्क किया तो ये तीन इंच यहाँ आ रहा है। तीन इंच के मार्क को लाइन पर रखकर हम इस साइड मार्क करेंगे। जो भी आपका वेस्ट का फोर्थ पार्ट है वो यहाँ पर आप मार्क कीजिए। साथ में एक से डेढ़ इंच का हम सीविंग अलाउंस लेंगे। सीविंग अलाउंस लेने के बाद ये जो वेस्ट का और चेस्ट का जो मार्किंग हमने की है उनको इस तरह लाइन से हम मिला लेंगे। लाइन से मिला लेने के बाद एक कर्व स्केल लेके हम आर्म होल को ड्रॉ कर लेंगे। आर्म होल ड्रॉ कर लेने के बाद आर्म होल का जो डार्ट है वो हम मार्क करेंगे। तो साढ़े दस इंच पे अब जो हमने पॉइंट बस्ट पॉइंट मार्क किया है वहाँ से सीधा स्केल आर्म होल पे रखकर इस तरह चार से पाँच इंच की हम एक लाइन मार्क कर लेंगे। उसके बाद बेस पर देखिए, बेस लाइन पर सिलाई के मार्जिन के लिए मैं लगभग एक इंच का गैप रख के यहाँ कपड़े को कट कर ले रही हूँ। बेस में मैं ज़्यादा मार्जिन इसलिए देती हूँ क्योंकि जो बेल्ट का कपड़ा है उसको मैं ज़्यादा फोल्ड करने के लिए यूज़ करती हूँ, इसलिए यहाँ पे एक इंच ज़्यादा मैंने मार्क किया है। यहाँ देखिए बैक का गला जो है उसको इस तरह राउंड शेप में मार्क करके मैं इसे कट कर लूँगी और जो फ्रंट नेक है उसको इस तरह से वी शेप में हम मार्क कर लेंगे। बैक नेक कट करने के बाद हम बैक वाला जो एक हिस्सा है वो हटा देंगे और सिर्फ एक हिस्से को हम फ्रंट के लिए कट कर लेंगे। यहाँ पे जो भी आपके डार्ट हैं वहाँ पर मैं छोटे मार्क कर रही हूँ ताकि जितने भी डार्ट पॉइंट्स हैं वो पीछे के साइड पर ट्रांसफ़र हो जाएं। इस तरह से फ्रंट और बैक नेक कट कर लेने के बाद हम इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे हमारे मेन फैब्रिक पे, जो कि organza fabric है। इस पे इसे अच्छे से प्लेस करके पिन से अटैच करके हम इसे कट कर लेंगे। कट कर लेने के बाद ये देखिए बैक पार्ट ये है, मैंने यहाँ इसे अटैच कर लिया है और जो बैक के डार्ट हैं उन्हें स्टिच कर लिया है। इसी तरीके से जो फ्रंट पार्ट है उसकी भी एजेस मैंने स्टिच कर लिए हैं, लेकिन डार्ट जो अभी स्टिच नहीं किए हैं। यहाँ पर देखिए जो डार्ट की मार्किंग है थोड़ी सी लाइट है लेकिन वो मुझे दिखाई दे रही है। इस तरह से जो मार्किंग्स हैं हमने मार्क कर रखे हैं उनको इस तरह से हम पिंच करेंगे और पिंच करने के बाद इसको अभी हम अटैच कर लेंगे या सिक्योर कर लेंगे पिन के साथ और बाद में हम इसे स्टिच कर देंगे। तो अभी मैं यही कर रही हूँ, इसको अटैच कर रही हूँ पिन के साथ सिक्योर करके बाद में मैं इसे अटैच करूँगी और साथ ही साथ इसी तरीके से हम दोनों साइड के डार्ट स्टिच कर लेंगे और डार्ट मार्क करने के बाद जो आर्म होल के डार्ट हैं वो भी हम इसी तरह से स्टिच करेंगे। तो इसके लिए भी हम यही करेंगे, जो हमारा मार्किंग लाइन है वहाँ पे इस तरह से पिंच करेंगे हम कपड़े को ताकि दोनों लेयर्स जो है कपड़े के साथ में आ जाएं। स्टिच कर लेंगे। स्लीव के लिए मैंने एक पैटर्न बनाया हुआ है, पैटर्न को इस कागज़ पे मैं बनाऊंगी। यहाँ पे दो ए फोर साइज शीट मैंने जोड़ रखी है। इस कपड़े के ऊपर पैटर्न को मैं फैला दूंगी। ये पैटर्न मैंने बनाया है, इसका वीडियो मैं अगले पार्ट में शेयर करूंगी। यहाँ पर देखिए इसको फैलाने के बाद स्लीव पैटर्न को मैं थोड़ा फैला लूँगी और फैलाने के बाद मैं इसको कट कर लूँगी।
इस तरह से यहाँ पे स्लीव्स जो हैं कट हो जाएंगी। यहाँ पर आप जो स्लीव की लेंथ है अपने अकॉर्डिंग रख सकते थे। मुझे इस बार जो स्लीव है वो फुल लेंथ की चाहिए थी। स्लीव की कपड़ा तो मैंने कट कर लिया। यहाँ पर इसको साइड में रख के इस साइड से स्टिच कर लेंगे हम इसको। स्टिच कर लेने के बाद हम इसको अटैच करेंगे हमारे ब्लाउज़ में। तो ब्लाउज़ में अटैच करने के पहले सबसे पहले देखिए यहाँ पर मैंने दोनों लेयर्स जो हैं उनको अटैच कर लिया है शोल्डर से। उसके बाद जो बेल्ट वाला पार्ट है उसके लिए मैंने इस तरह से एक दो इंच चौड़ी लगभग एक पट्टी ली है और उस पट्टी को मैं अंदर के साइड से इस तरह स्टिच कर दूंगी। और स्टिच कर देने के बाद चारों साइड से एक साइड जो है वहाँ से इस तरह इसको फोल्ड कर दूंगी अंदर के साइड और स्टिच कर देंगे हम इसे। देखिए यहाँ पर जो नेक है वो मैंने कंप्लीट कर लिया है, एजेस उसकी फोल्ड कर दी है, स्लीव यहाँ पर अभी बची हुई है। जो बेल्ट वाला पार्ट है वो मैंने कंप्लीट कर दिया है, बेल्ट को फोल्ड कर दिया है, उसे स्टिच कर दिया है। यहाँ पर ये साइड वाला पार्ट अभी बचा हुआ है क्योंकि यहाँ पर जिप अटैच करनी हुई है मुझे। ये लगभग तैयार हो चुका है। इसकी जो स्लीव है वो अटैच करना बाकी है। और स्लीव के लिए मैंने आपको बताया कि मैं जो पैटर्न है और स्टिचिंग और कटिंग इसका पूरा वीडियो मैं अलग रखने वाली हूँ, तो उसको ज़रूर देखिएगा। यहाँ पर देखिए स्लीव्स को अटैच कर लेने के बाद मैं इसको स्टिच कर लूँगी और स्टिच कर लेने के बाद जो फाइनल लुक रहेगा ब्लाउज़ का कुछ इस तरह से रहेगा। इसका लुक बहुत सुंदर आया है। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। Do like, share and subscribe to the channel. Thank you for watching.